हेलो दोस्तों, आप सभी का आपके अपनी channel Doorstep Education Point पर हार्दिक स्वागत है। उम्मीद है आप सभी लोग बिल्कुल अच्छे होंगे। अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब कर लें। आने वाले वीडियोस को मिस ना करने के लिए बेल आइकन भी प्रेस कर लें, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं आपको जो नोटिफिकेशन है वो मिल जाया करे। तो दोस्तों, ये हमारा आज का थर्ड वीडियो है किसकी, hindi pedagogy की, जिसमें हम फिफ्टीन फिफ्टीन क्वेश्चन है, पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन को हम डिस्कस करते हुए चल रहे हैं। और पंद्रह क्वेश्चन के साथ ही जो इसके बाकी कंसेप्ट बनते हैं उसको भी हम बड़े अच्छे ढंग से डिस्कस करते हुए चल रहे हैं। तो आपने क्या करना है, आपने इस वीडियो को भी बहुत ही अच्छे ढंग से वीडियो को एंड तक देखना है और आपने हमारा साथ बनाए रखना है। उम्मीद है आप इस लॉकडाउन में आपका जो टाइम है इसको अच्छे से यूज़ कर रहे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। तो चलिए देखते हैं हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। भाषा सभी विषयों के डैश में है। अब ये पूछ रहे हैं कि जो भाषा है वो सभी विषयों के किस में है, अध्यायों में है, केंद्र में है, प्रारंभ में है या फिर पढ़ने में है। तो आपको ये बताना है। तो अगर हम इसके सही उत्तर की बात करें तो वो कौन सा हो सकता है, आपने थोड़ा बहुत सोचना है और बताना है इसका सही उत्तर कौन सा हो सकता है। तो क्या ये अध्यायों में है? अध्यायों में तो चलो होती है। अगर हम वैसे बात करें तो ये केंद्र में होती है, सेंटर में होती है। जो आपकी भाषा होती है वो आपके केंद्र में होती है, सभी विषयों के केंद्र में आपको देखने को मिल जाती है। और जो हमारा एन सी एफ है 2005 का, वो भी हमारा इसी बात पर ऑब्जेक्टिव है उसका, वो भी इसी बात पर तो कहता है कि भाई केंद्र में होनी चाहिए भाषाएँ। इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, और बाकी के जो ऑप्शन हो जाएंगे वो हो जाएंगे गलत। ठीक है, तो यहाँ पर ना तो प्रारंभ में है, ना तो पढ़ने में है, ना तो अध्यायों में है। ठीक है, तो चलिए चलते हैं आज के हमारे सेकंड क्वेश्चन पर। तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, ये हमारा सेकंड क्वेश्चन है। और आपने सेशन के एंड होने के बाद आपने अपने मार्क्स, आपके कितने नंबर आए हैं, आपने उनको भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताना है कि आपके कितने मार्क्स यहाँ पर बने हैं। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू को। कविता का एक निश्चित अर्थ होता है। किसकी बात कह रहे हैं, ये पोएम की बात यहाँ पर कही जा रही है, जिसे सभी विद्यार्थियों को पढ़ना चाहिए। और इस कथन के बारे में आप मानते हैं कि, आपने इस कथन के बारे में आप क्या मानते हैं, जो अभी इन्होंने बात कही है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट में क्या लिखा हुआ है कि सभी विद्यार्थी अपने अनुभव और परिवेश में ही कविता समझते हैं, कि जो भी विद्यार्थी होंगे वो अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से या फिर अपने जो परिवेश के हिसाब से जो कविता होती है वो उसको समझते हैं। या फिर ऑप्शन नंबर टू, कविता के, कविता में, कविता ने क्या लिखा हुआ है, कवि ने कविता के एक अर्थ में लिखी, हर विद्यार्थी को समझना चाहिए। कि इसमें इन्होंने क्या बात कही है कि कवि ने कविता एक अर्थ में लिखी है जिसको हर विद्यार्थी को समझना चाहिए। तो आपको लगता है ये बात सही है कि कविता, अभी कवि ने तो जैसे मर्जी कविता लिख दी, तो अब, अब उससे एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि जो यहाँ पर स्टूडेंट है उसको समझें, तो ये कैसी बात हो सकती है। या फिर अगर हम बात करें ऑप्शन नंबर थ्री की, अलग अलग अर्थ समझने से पढ़ने की प्रक्रिया बाधित होती है। तो ये बात कही जा रही है कि अलग अलग अर्थ अगर आप समझते हैं तो पढ़ने की जो प्रक्रिया है वो यहाँ पर इंटरप्ट हो रही है। या फिर जो ऑप्शन नंबर फोर है कि किसी कविता को एक निश्चित अर्थ के ए, क्या लिखा हुआ है कि साथ पढ़ना चाहिए, किसी कविता को एक निश्चित अर्थ के साथ पढ़ना चाहिए, तो ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। अगर हम यहाँ पर बात करें हमारे सही ऑप्शन की तो वो कौन सा होगा कि सभी विद्यार्थी अपने अनुभव और परिवेश में ही कविता समझते हैं। तो ये ऑप्शन आपका बिल्कुल ही सही है। तो यहाँ पर जो भी कविता होती है तो जितने भी आपको विद्यार्थी देखने को मिलते हैं तो वो अपने अनुभव के हिसाब से ही तो जो कविता होती है उसको यहाँ पर समझ पाते हैं। तो यहाँ पर उसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन, और बाकी के जो ऑप्शन हो जाएंगे वो हो जाएंगे यहाँ पर बिल्कुल गलत। तो चलिए चलते हैं आज के हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो देखते हैं यह आज का हमारा थर्ड क्वेश्चन है। आप मानते हैं कि अलग अलग तरह की सामग्री पढ़ने के अवसर मिलने से, आप क्या मानते हैं कि अलग अलग तरह की सामग्री पढ़ने के मिलने से व्याकरण सम्मत भाषा सीखने को मिलती है। क्या कहा जा रहा है कि आप मानते हैं कि अलग अलग तरह की सामग्री, मतलब कि अलग अलग आपको जो पढ़ने का मटेरियल मिलने से या फिर जो अपॉर्चुनिटीज़ है वो मिलने से क्या होगा, व्याकरण समस्त भाषा सीखने को मिलती है। तो आपको लगता है कि जो व्याकरण होगी वो हमें सीखने को मिलती है या फिर किताबों के बारे में जानकारी मिलती है। अगर ऐसा होगा तो हमें किताबों के बारे में जानकारी मिलेगी। या फिर ऑप्शन नंबर थ्री, लेखकों के बारे में जानकारी मिलती है कि जो भी यहाँ पर आपको लेखक देखने को मिलते हैं उनके बारे में जानकारी देखने को मिलती है। या फिर जो ऑप्शन नंबर फोर, भाषा को विविध संदर्भों में प्रयोग करने की समझ बनती है। तो बिल्कुल आप जो समझ रहे हैं वही इस ऑप्शन का जो कह सकते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री का बिल्कुल सही आंसर है, क्योंकि ये कोई भी बता सकता है कि जो ऑप्शन नंबर फोर है वो बिल्कुल सही है। क्यों सही है इसके बारे में भी हम डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन में उन्होंने कहा क्या हुआ है, क्वेश्चन में उन्होंने क्या कहा हुआ है कि जो भी अलग अलग तरह की जो सामग्री है पढ़ने के अवसर मिलने से तो क्या होता है कि भाषा के विविध संदर्भों में उसका जो भी यूज़ है, इस्तेमाल है, प्रयोग करने की जो हमारी समझ है वो बढ़ेगी। तो ये बिल्कुल ही यहाँ पर पॉजिटिव आंसर है और बाकियों में लिमिटेड सी बात यहाँ पर कही गई है। तो ऑप्शन नंबर जो आपका फोर था वो बिल्कुल सही है, बाकी के ऑप्शन यहाँ पर गलत हैं। तो चलिए चलते हैं आज के हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर फोर, हिंदी में विज्ञान संबंधी पाठों को पढ़ाने का उद्देश्य क्या है, आपको ये बताना है। तो क्या है ये इसका उद्देश्य, विज्ञान विषय की गहराई को जानना। तो दोस्तों अगर हम बात करें कि क्या आपको लगता है कि हिंदी भाषा में विज्ञान विषय की गहराई पर आप जोर दिया जाएगा, या फिर विज्ञान के प्रति जिज्ञासा बढ़ाना कि जो विज्ञान है उसके प्रति आपकी रुचि बढ़ जाए इसलिए आपको भाषा की किताबों में विज्ञान जो सब्जेक्ट है वो देखने को मिलता है, या फिर विज्ञान के संदर्भ में हिंदी भाषा प्रयोग को समझना, तो क्या इसका ये होगा, या फिर विज्ञान की भाषा को समझना, तो क्या इसका ये होगा। तो दोस्तों अगर मैं यहाँ पर देखूं तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट भी गलत है, सेकंड भी गलत है। अब आप यहाँ पर थोड़े से कंफ्यूज हो सकते हैं कि ऑप्शन नंबर थ्री होगा या फिर फोर होगा। और मुझे पता है कि आप ज़्यादातर जो आपके स्टूडेंट्स, हमारे स्टूडेंट्स हैं, वो ऑप्शन नंबर थ्री को यहाँ पर सही लगाएंगे, बट यहाँ पर ऑप्शन नंबर थ्री आपका सही नहीं है। ठीक है, तो जो हमारा लास्ट टाइम जो CTET ने इसका सही आंसर दिया था वो दिया था ऑप्शन नंबर फोर आपका बिल्कुल ही यहाँ पर सही है। तो यहाँ पर जो भाषा होती है, यहाँ पर विज्ञान संबंधी पाठों को पढ़ाने का उद्देश्य है कि जो विज्ञान की भाषा है उसको यहाँ पर समझा जा सके। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर थ्री भी यहाँ पर आपका गलत हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं आप हमारा आज का फिफ्थ क्वेश्चन।
अब देखते हैं कि लेखन क्षमता के आकलन के लिए जो भी लेखन क्षमता है उसकी इवैल्यूएशन करनी है, उसके आकलन के लिए आप क्या करेंगे? व्याकरण सम्मत भाषा को देखेंगे, अर्थपूर्ण वाक्य और संदर्भों को देखेंगे, या फिर लिखावट की सफाई और सुंदरता की जांचना होगी, या फिर अभिव्यक्त विचारों को जांचना होगा। तो दोस्तों अगर हम बात करें कि लेखन, यहाँ पर लेखन क्षमता के आकलन के लिए आप क्या करेंगे, तो क्या सिर्फ व्याकरण सम्मत भाषा को ही देखेंगे? बिल्कुल गलत हो जाएगा, है ना, ये तो आप देखेंगे नहीं। अगर हम बात करें यहाँ पर ऑप्शन नंबर थर्ड की, तो यहाँ पर क्या कहा गया है कि अगर आपकी लेखन क्षमता देखी जा रही है तो आपकी कोई ज़रूरी नहीं है कि आपकी सिर्फ वहाँ पर लिखावट में जो भी आपके लिखावट में सुंदरता है सिर्फ उसको ही देखा जाए, तो ये ऑप्शन भी गलत है। अगर हम बात करें यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन की, तो यहाँ पर क्या बताया हुआ है कि अभिव्यक्ति विचारों को जांचना, ठीक है ना, तो क्या इसका ये होगा या फिर अर्थपूर्ण वाक्यों और संदर्भों को देखना। तो यहाँ पर अगर हम बात करें जो अर्थपूर्ण वाक्यों और संदर्भों को देखना, तो इसका ये बिल्कुल ही यहाँ पर सही आंसर होगा, option number two is the right answer हो जाएगा। और यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर भी यहाँ पर गलत हो जाएगा, ठीक है ना। तो अर्थपूर्ण वाक्यों और संदर्भों को देखना होगा लेखन क्षमता के आकलन के लिए, तो यहाँ का ऑप्शन नंबर जो टू है वो बिल्कुल ही सही है। अब हम चलते हैं आज के हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, सिक्स्थ क्वेश्चन है, हिंदी के पाठ्य में अन्य भाषाओं के शब्दों के होने का अर्थ है। यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि हिंदी के पाठों में अन्य भाषाओं के शब्दों में होने का अर्थ है पाठ समाज के बहुभाषी स्वरूप के सहज प्रस्तुति है, पाठ कठिन और अस्पष्ट है, या फिर विद्यार्थियों को शुद्ध भाषा नहीं सिखाई जा रही, या फिर पाठ का लेखन हिंदी नहीं जानता। तो आपको ये बताना है। यहाँ पर फिर से हम क्वेश्चन पढ़ते हैं कि हिंदी के पाठों में अन्य भाषाओं के शब्दों के होने का अर्थ क्या है, या फिर पाठ समाज में बहुभाषी स्वरूप की सहज प्रस्तुति है। तो इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? ये बिल्कुल सही है, यहाँ पर जो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट है वो यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। कौन सा सही होगा आपका? ऑप्शन नंबर फर्स्ट बिल्कुल सही है, बाकी के ऑप्शन यहाँ पर गलत हो जाएंगे। तो यहाँ पर जो आपके बाकी ऑप्शन है वो हो जाएंगे गलत। तो यहाँ पर आपके जो भी हिंदी भाषा के अन्य भाषाओं में इन जो भी इनका प्रयोग किया जाता है वो इसीलिए किया जाता है कि बहुभाषी स्वरूप को हम क्या कर सकें, सहज प्रस्तुति यहाँ पर प्रदान कर सकें। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। तो आपकी दृष्टि में अभ्यास, जो अभ्यास होते हैं ना जो पाठ के एंड में दिए गए होते हैं, तो इसका क्या मतलब है, ये क्यों दिए जाते हैं? बच्चों की तार्किक बनाने के लिए, मतलब कि जो भी आपका बच्चे होते हैं दृष्टि में अभ्यास कि बच्चों को तार्किक बनाने के लिए, जो भी तर्कशीलता शक्ति है वो बढ़ाने के लिए, या फिर बच्चों को भाषा के बारे में बताते हैं, या फिर ऑप्शन नंबर थ्री बच्चों को उत्तर देना सिखाते हैं, या फिर ऑप्शन नंबर फोर बच्चों को पाठ समझने में मदद करते हैं। तो यहाँ पर तार्किक बनाने वाली भाषा की क्लास में बात गलत हो जाएगी। ऑप्शन नंबर टू भी बात गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सिर्फ भाषा के बारे में बताया जा रहा है और यहाँ पर बच्चों को उत्तर देना सिखाते हैं, ये भी बात गलत हो जाएगी क्योंकि ये सभी लिमिटेड बता रहे हैं बातें। अगर हम यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर की बात करें तो यहाँ पर क्या करते हैं, पाठ को समझने में मदद करते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो इसका फोर है वो यहाँ पर बिल्कुल ही यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। तो चलिए चलते हैं आज के हमारे सेवन्थ एट्थ क्वेश्चन पर। तो देखते हैं यहाँ पर ए उच्च प्राथमिक स्तर पर पाठ्य सामग्री में अनुवाद सामग्री रखने का उद्देश्य क्या है? तो यहाँ पर उच्च प्राथमिक स्तर पर आपके पाठ्य सामग्री में अनुवाद सामग्री रखने का क्या उद्देश्य हो सकता है? प्रचुर हिंदी साहित्य का ना होना, अन्य भाषाओं के साहित्य को हिंदी में पढ़ने के अवसर देना, या फिर पूरे देश को पढ़ने का अवसर देना, या फिर बहुत सी सामग्री से परिचित कराना। तो आपको ये बताना है कौन सा यहाँ पर ऑप्शन होगा बिल्कुल सही। तो यहाँ पर अगर हम बात करें उच्च प्राथमिक स्तर पर जो पाठ्य सामग्री के में अनुवाद सामग्री रखने का उद्देश्य क्या होता है, तो यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो कौन सा होगा कि अन्य भाषाओं के साहित्य को हिंदी में पढ़ने का अवसर देना, ठीक है ना। तो इसका यही बिल्कुल यहाँ पर सही आंसर है। तो ये आप समझ भी पा रहे होंगे, यहाँ पर यही सबसे पॉजिटिव और यहाँ पर सबसे करेक्ट आंसर यही होगा, बाकी का ऑप्शन यहाँ पर गलत हो जाएंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि यहाँ पर बहुत सारी सामग्री से परिचित कराना, पूरे देश को पढ़ने का अवसर देना, या फिर प्रचुर हिंदी का साहित्य ना होना। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर जो आपका सेकंड है वो बिल्कुल सही है। अब अब हम चलते हैं आज के हमारे नाइन्थ क्वेश्चन पर। यदि आपकी कक्षा में दृष्टिबाधित बच्चे हैं तो आप क्या करेंगे? दृष्टिबाधित मतलब कि देख में, देखने में उनको समस्याएं हो सकती हैं, तो आप उन बच्चों को कैसे डील करेंगे? उन्हें पढ़ने का उपयुक्त साधन देंगे, या फिर उन सभी बच्चों को अलग गतिविधियां देंगे, अलग अलग आप उनसे काम करवाएंगे, या फिर उनमें उनसे कम गतिविधियां करवाएंगे। तो ये क्या आपको लगता है सही बात है? या फिर उन्हें विशेष सहानुभूति से पढ़ाएंगे कि भाई यार सहानुभूति, सिंपैथी देंगे, हमदर्दी दिखाएंगे, या भी आप ऐसा करेंगे? बिल्कुल गलत बात है, ये भी नहीं करेंगे, ना उनको कम गतिविधियां कराएंगे, ना उनसे अलग गतिविधियां कराएंगे। तो ऑप्शन नंबर जो आपका फर्स्ट है वो क्या है, उन्हें पढ़ने के उपयुक्त आप साधन देंगे उनको, ताकि वो अच्छे ढंग से, जैसे कि ब्रेल लिपि होती है ना, ब्रेल लिपि में क्या होता है कि वो उभरे उभरे से अक्षर होते हैं जिनको बच्चा हाथ लगाकर पढ़ पाता है, समझ पाता है, तो आप उनको वो प्रोवाइड करवाएंगे। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही आंसर है। अब हम चलते हैं आज के हमारे टेंथ क्वेश्चन पर। पढ़ना सीखने के लिए आवश्यक है कि आपने पढ़ाना, पढ़ना सिखाने, सीखने के लिए क्या ज़रूरी है? घर में भाषा सुनने बोलने को मिले कि घर में आपको भाषा सुनने को मिले, लक्ष्य भाषा की अर्थपूर्ण और रोचक सामग्री सुनने पढ़ने को मिले, या फिर चार्ट अधिक से अधिक कक्षा में लगाए जाएं, या फिर केवल लक्ष्य भाषा ही सुनने को मिले। तो यहाँ पर क्या बात बताई जा रही है, सिर्फ केवल, केवल तो यहाँ पर गलत हो गया, एलिमिनेट करें तो यहाँ पर सिर्फ घर में आपको भाषा बोलने सुनने को मिले, तो आपको यहाँ पर घर में कैसे कितना प्रोवाइड करवा सकते हैं वो, ठीक है ना। तो ये बात बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। चार्ट वाली बात भी यहाँ पर गलत है, क्योंकि यहाँ पर अगर सिर्फ चार्ट से ही आपको सिखाया जाएगा तो ऑप्शन नंबर जो आपका सेकंड हो जाएगा वो बिल्कुल ही यहाँ पर सही आंसर है। तो चलिए चलते हैं, यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू में कहा जा रहा है कि लक्ष्य भाषा जो भी आपकी टारगेट लैंग्वेज होगी इसको यहाँ पर अर्थपूर्ण और रोचक सामग्री है वो सुनने पढ़ने को यहाँ पर मिलेगी। चलिए चलते हैं हमारे आज के इलेवंथ क्वेश्चन पर। तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, भाषा केवल अभिव्यक्ति का माध्यम ही नहीं बल्कि स्वयं से डैश का माध्यम है। तो क्या है ये? पढ़ने का माध्यम, पढ़ने का माध्यम है, बातचीत का माध्यम है, सुनने का माध्यम है, या फिर लिखने का माध्यम है। तो अगर हम बात करें कि भाषा केवल अभिव्यक्ति का ही माध्यम नहीं है बल्कि एक बातचीत का भी जो माध्यम है, तो यहाँ पर बाकी के ऑप्शन यहाँ पर गलत हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर जो आपका सेकंड है वो बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा। तो चलिए चलते हैं आज के हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। लड़के लड़के होकर रोते हो, ये आपने ऑलरेडी कितनी भी पैडागॉजी में, हिस्ट्री की पैडागॉजी हो, एसएसटी की पैडागॉजी हो, इसमें हमने ये कितनी बार ये जेंडर बायस का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि लड़के होकर रोते हो, ये कथन क्या दर्शाता है? भाषा को अध्यापकों की दृष्टि से पढ़ाने को बाध्य होता है, या फिर भाषा को जेंडर की दृष्टि से पढ़ाने को बाध्य करता है, या फिर भाषा को व्याकरण की दृष्टि से पढ़ाने का बाध्य करता है, या फिर भाषा को बच्चों की दृष्टि से पढ़ाने का बाध्य करता है। तो आपको ये बताना है कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो ये क्या बता रहा है कि भाषा को जेंडर की दृष्टि से, ठीक है ना, क्या कहा जा रहा है कि भाषा को जेंडर की दृष्टि से यहाँ पर पढ़ाने का बाध्य किया जा रहा है। कैसे? क्योंकि अगर आप देखेंगे कि जब भी भाषा, अगर ऐसे शब्द यूज़ किए जा रहे हैं तो क्या कहा जा रहा है कि किसी एक विशेष जेंडर की तरफ झुकाव दिखाया जा रहा है, ठीक है ना, inclination toward a specific gender. So our right answer is option number two, ठीक है। तो हमारा जो सही उत्तर है हो जाएगा वो हो जाएगा टू। ये क्या बता रहा है कि भाषा की जेंडर की दृष्टि से पढ़ने का बाध्य करता है, ठीक है ना। ये क्या करता है, भाषा को जेंडर की दृष्टि से पढ़ने को बाध्य करता है। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर। तो देखते हैं कहानी के संदर्भ में कौन सा कथन उपयुक्त लगता है। तो आपको ये बताना है कि कहानी के संदर्भ में कौन सा कथन उपयुक्त है। कहानी की शुरुआत होना आवश्यक है, कहानी में शुद्ध भाषा का होना आवश्यक है, या फिर कहानी में कथानक का होना आवश्यक है, या फिर कहानी में संवाद का होना आवश्यक है। तो मैं आपको यहाँ पर सीधा सीधा सही आंसर बताऊंगा। तो यहाँ पर आपका सही आंसर कौन सा है और ये क्यों है मैं आपको ये भी बताऊंगा। तो यहाँ पर अगर हम बात करें ऑप्शन नंबर फर्स्ट की, ऑप्शन नंबर फर्स्ट में क्या कहा जा रहा है कि कहानी की शुरुआत होना आवश्यक है। शुरुआत तो यहाँ पर हो ही जाती है, बट यहाँ पर सबसे उपयुक्त पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर फर्स्ट भी, यहाँ पर जो आपका फर्स्ट है वो भी गलत है, सेकंड भी गलत है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ आप शुद्ध भाषा से ही आप बच्चों को कहानियाँ नहीं पढ़ा सकते। और यहाँ पर फोर्थ भी गलत है। अगर हम यहाँ पर बात करें थर्ड, थर्ड में क्या है कि आप जो स्ट्रक्चर होता है ना कहानी का, जैसे मान लीजिए कि पहले कहानी में क्या शुरुआत की जाए, उसके बीच में क्या उसमें मसाला डाला जाए, बाद में बच्चों को कैसे इंटरेस्टिंग लगेगी वो कहानी, उसका बाद में जो मॉरल ऑफ द स्टोरी होता है ना, कि जो कहानी की एक शिक्षा होती है, तो ये सारी जो बातें होती हैं, इन सभी बातों को जब ध्यान रखते हैं, इसी को हम कथानक कहते हैं। तो इसका कथानक होना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट। तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। चलिए चलते हैं आज के हमारे सेकंड लास्ट क्वेश्चन पर। एक भाषा के अध्यापक को बच्चों में, एक भाषा के अध्यापक को बच्चों में यहाँ पर यह पूछा जा रहा है कि आपको क्या करना चाहिए। अलंकृत भाषा प्रयोग की समझ विकसित करने पर बल देना चाहिए, विविध भाषा के भाषा के संदर्भों में भाषा प्रयोग की क्षमता विकसित करने पर बल देना चाहिए, या फिर जो ऑप्शन नंबर थ्री है कि शुद्ध भाषा प्रयोग की क्षमता विकसित करने पर बल देना चाहिए, या फिर भाषा सिद्धांतों की समझ विकसित करने पर बल देना चाहिए। तो आपको ये बताना है कि एक भाषा के अध्यापकों को बच्चों में क्या करना चाहिए। तो आप अगर देखेंगे तो यहाँ पर जो आपको ऑप्शन नंबर सेकंड दिखाई दे रहा है वो बिल्कुल सही है। क्यों यहाँ पर सही है मैं आपको ये भी बता देता हूँ। तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि विविध संदर्भों में भाषा प्रयोगों की क्षमता विकसित करने पर बल देना चाहिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपके विविध संदर्भों में यहाँ पर लिखना, बोलना, पढ़ना, सुनना सभी बातें यहाँ पर आ जाती हैं। तो भाषा सीखने का हमारा मेन उद्देश्य तो यही होता है ना। तो ऑप्शन नंबर जो आपका सेकंड है वो यहाँ पर बिल्कुल ही यहाँ पर सही देखने को मिलता है। तो चलिए चलते हैं आज के हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। तो देखते हैं इसको।
ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, कोई भाषा किसी भी लिपि में लिखी जा सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर कहा, क्या कहा जा रहा है कि कोई भी भाषा किसी भी लिपि में लिखी जा सकती है, इस कथन पर आपकी राय है कि, ठीक है, क्या ये बहुत हद तक संभव है, या फिर हर भाषा की अपनी लिपि होती है, या फिर भाषा और लिपि के बीच एक सीधा संबंध होता है, या फिर ये बिल्कुल संभव नहीं है। तो हम इसका सीधा सीधा आंसर ही देखेंगे कि यहाँ पर इसका सही आंसर क्या है। तो ये बहुत हद तक संभव है। क्यों संभव है तो मैं आपको बताता हूँ कि मान लीजिए आपको यहाँ पर कोई लिपि आती है, जैसे कि पंजाबी की गुरुमुखी लिपि है, या फिर हिंदी की देवनागरी है, इंग्लिश की रोमन है, तो आपको किसी भी भाषा की अगर आपको लिपि आ गई है तो आप किसी और भाषा की जो भाषा है उसको अपनी लिपि में लिख तो सकते हैं, वो भले आपको समझ ना आए, बट आप ये काफ़ी हद तक संभव है कि आप लिख सकते हैं, और बाकी के जो ऑप्शन हो जाएंगे वो हो जाएंगे गलत। तो ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन था। सो इसका आंसर हमने देख ही लिया था। इसका आंसर कौन सा था, ऑप्शन नंबर आपका जो फर्स्ट है वो बिल्कुल ही यहाँ पर सही था। तो ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन था, ऑलरेडी मैं आपको यहाँ पर बता चुका हूँ। तो इसी के साथ हम अपना सेशन एंड करते हैं। तो आपको ये लग रहा होगा कि हमने ये सेशन बहुत ही जल्दी खत्म कर दिया, तो यहाँ पर कुछ ज़्यादा कुछ समझने वाला था भी नहीं। और ये जो हिंदी की पेडागॉजी होती है वो बहुत ही ईजी टाइप की होती है। तो आपने और जो क्वेश्चन है वो सॉल्व करते हुए भी देखा होगा कि ये कितनी ईजी थी। अब आपने अपने मार्क्स को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है कि आपके कितने मार्क्स आए हैं। उम्मीद है आपको ये सेशन बहुत ही हेल्पफुल लगा होगा। अगर आपको ये हेल्पफुल लगा हो तो आपने इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है, इस सेशन को लाइक कर लेना है। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना है। Thank you so much for watching. God bless you all.